हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम बताएंगे कि आप अचानक शादी, आपकी कहीं पे कहीं शादी पार्टी में आपको कहीं पे जाना है अचानक से और आप फेशियल नहीं करवा पा रहे हैं, तो आप घर में ही अपना फेस पैक कैसे बना सकते हैं और फेशियल किस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पूरा एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा वीडियो अच्छे से नहीं समझ पाएगा और बहुत ही सस्ती चीज़ से अपना फेशियल कर सकते हैं। मार्केट से भी ज़्यादा आपके चेहरे पे चमक, गोरा और दाग धब्बे बिल्कुल गायब हो जाएंगे। इतना अच्छा फेशियल है। तो आप शादी पार्टी में जाएंगे तो आपको ही देखते रह जाएंगे एक बार, तो इतना अच्छा आपका चेहरा चमकना स्टार्ट हो जाएगा, इतना साफ और इतना अच्छा ग्लो आएगा उससे आपका चेहरा। आपको महंगा फेशियल करवाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों वीडियो पूरा एंड तक देखेंगे तो पूरा अच्छे से समझ पाएंगे। तो यहाँ पे हम बात करते हैं Fair Lovely की। दोस्तों ये एक ऐसी नेचुरल चीज़ है जिससे अपना फेस पैक आप अच्छे से बना सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा, इसको बनाना किस तरीके से वो हम बताएंगे कि ये ज़्यादा फ़ायदा और ज़्यादा लंबे समय तक किस तरीके से आपके चेहरे पे को साफ करेगा और गोरा करेगा और दाग धब्बे को दूर करेगा। तो इसको किस तरीके से आपको लगाना है, से अपना फेस पैक आप अच्छे से बना सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा, इसको बनाना किस तरीके से वो हम बताएंगे कि ये ज़्यादा फ़ायदा और ज़्यादा लंबे समय तक किस तरीके से आपके चेहरे पे को साफ करेगा और गोरा करेगा और दाग धब्बे को दूर करेगा। तो इसको किस तरीके से आपको लगाना है, क्योंकि दोस्तों शादी पार्टी में हमारा चेहरा सबसे फीका लगेगा अगर आप चेहरे पे कुछ नहीं लगाएंगे। तो ये ऐसा एक प्रोडक्ट है, ये ऐसी चीज़ है कि आपके चेहरे पे इतना ज़्यादा ग्लो आएगा, इतना ज़्यादा शाइनिंग और इतना ज़्यादा अच्छा चमकेगा कि आपको ही एक बार तो सबकी नज़रें आप पे ही टिकी रहेंगी। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले जो मैंने Fair Lovely ली है इसको हम इस तरीके से निकालेंगे। तो हमें एक बार तो चेहरे पे लगाने के लिए इतना ही काम में लेना है। दोस्तों सबसे मेन चीज़ हमें क्या लेनी है, सबसे पहले तो हमें इससे चेहरे को साफ करना है, क्लीन करना है। एक बार तो गुलाब जल से आपके पूरे चेहरे को साफ करना है। उसके बाद में जो भी आप कोई भी चीज़ें लगाते हैं उसके बाद में ही आपको लगाना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इसमें गुलाब जल डालेंगे थोड़ा सा, तो आप भी देखते रह जाएंगे कि इस तरीके का भी आपका जो चेहरा इतना चमकेगा। यहाँ पे मैंने ली है दो से तीन नींबू की बूंदें। दोस्तों अब हमें क्या करना है, अच्छी तरीके से इन चीज़ों को मिलाना है।
क्योंकि दोस्तों ये चीज़ें इसमें ऐसी चीज़ें हैं कि आपको बहुत ही लंबे समय तक भी आपके चेहरे पे ये क्रीम लगी रहेगी और साथ में आपके चेहरे पे इतनी चमक, इतनी ज़्यादा शाइनिंग रहेगी ना कि आप खुद भी देख के हैरान हो जाएंगे। आपको महंगे महंगे और आपके साथ में ही आपके जो दाग हैं वो भी नहीं दिखेंगे और ख़त्म भी हो जाएंगे इससे। तो इस तरीके से हम इसको मिनटों दो मिनट के लिए इसको अच्छे से मिलाना है, क्योंकि इसको एकदम स्मूथ बनाना है हमें। तो इस तरीके से हमें इसको मिक्स करना है, अच्छे से मिक्स मिक्स करना है। आप हाथ की हेल्प से कर सकते हैं या इस तरीके से भी आप इसको चमचे की हेल्प से भी मिक्स कर मिक्स कर सकते हैं, देख सकते हैं। क्योंकि अक्सर आप बहुत ज़्यादा गलती कर देते हैं, क्योंकि अक्सर यही करते हैं कि आप फटाफट से लेते हैं और इसको Fair Lovely को चेहरे पे लगा लेते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे आपकी स्किन सूखी सूखी रूखी रूखी और अजीब सी दिखती है। जो Fair Lovely है वो एकदम हुकड़ी हुकड़ी दिखती है आपके चेहरे के ऊपर, जैसे ऐसे लग रहा है कुछ आपने लगा रखा है। तो दोस्तों जो मैं फेस पैक बना रही हूँ इससे आपको ऐसे लगेगा कि आपने कुछ लगाया नहीं, आपने बहुत ही महंगा वाला प्रोडक्ट लगाया है चेहरे के ऊपर और बहुत ही अच्छा फेशियल किया है। यहाँ पे दो मिनट का वक्त हो चुका है, मैंने अच्छे से इसको मिला लिया है। तो मैं जो आपको पहले ही बता रही हूँ कि आपको मैं पहले हाथ जैसे थोड़ा सा आपको ये लेना है, गुलाब जल लेना है, हाथ पे इस तरीके से गुलाब जल लगाना है। आप चेहरे पे लगाएं तो इससे आपकी स्किन बिल्कुल टाइट हो जाएगी, बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। तो इस इससे आपको चेहरे को अच्छे से क्लीन करना है पहले। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने गुलाब जल लगा लिया है, तो चेहरा एक जो हाथ है हमारा एकदम क्लीन हो चुका है, देख सकते हैं। तो अब हमें इस तरीके से चेहरे पे लगाना है। तो इससे जो आपका चेहरा है सूखा सूखा भी नहीं दिखेगा और एकदम जो आपके हाथ जो चेहरे पे जो दाग धब्बे हैं, छाइयाँ हैं, वो भी एकदम ख़त्म हो जाएंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आपकी स्किन एकदम बिल्कुल साफ हो जाएगी। तो आपको दिख रहा होगा कलर में डिफरेंट दिख रहा होगा, देख सकते हैं दोनों हाथों पे भी अच्छे से डिफरेंट आपको नज़र आ रहा होगा। इस मैंने हाथ में नहीं लगाया और इस हाथ में लगाया है तो बिल्कुल भी इसके दाग धब्बे कुछ भी नहीं दिख रहे हैं। और मैंने ऐसा भी नहीं है कुछ ज़्यादा लगाया है, मैंने थोड़ा सा ही लगाया, देख सकते हैं।
तो इसमें तो दाग धब्बे दिख रहे हैं और इसमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों आप तो मैंने थोड़ा ही लगाया अभी तो, तो आपको अच्छे से लगाना है, जैसे आपकी जो चेहरा है, स्किन है, वो इससे दाग धब्बे भी दूर होंगे, जो आपके चेहरे पे दाग धब्बे रहते हैं वो भी दूर हो जाएंगे और आपका जो चेहरे का कलर है वो भी एकदम साफ गोरा दिखेगा और बहुत ही ज़्यादा चमकदार दिखेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको फ़र्क दिख रहा है, उंगलियों में भी फ़र्क दिख रहा है, यहाँ पे भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा फ़र्क दिख रहा है आपको। तो इस तरीके से ऐसा भी नहीं लग रहा है कि मैंने कुछ लगाया है, देख सकते हैं ऐसा नहीं तो जैसे आप डायरेक्टली इसको लगा लेते हैं तो ऐसा लगता है जैसे सूखा सूखा, जैसे कोई आपने पाउडर लगाया है या अलग से कोई भी क्रीम लगाई है। तो ऐसे बिल्कुल भी आपका चेहरा एकदम गीला भी नहीं है और एकदम देख सकते हैं नेचुरल आपका चेहरा, नेचुरल आपके जैसे चेहरे के जो चेहरे पे लगाएं चाहे हाथों पे लगाएं नेचुरल तरीके से दिखेंगे, ऐसे नहीं दिखेंगे कि आपने कुछ अलग से लगाया है। ये देख सकते हैं दोस्तों, डिफरेंट आपको दिख रहा होगा, कितना अच्छा डिफरेंट है, देख सकते हैं। उंगलियों पे भी, हाथ पे भी बिल्कुल ऐसे जैसे लग रहा है मैंने बहुत ही अच्छा फेशियल किया है या बहुत ही अच्छी कोई महंगी क्रीम लगाई या मेरा नेचुरल इस तरीके का गोरा इतना हो चुका है ये। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, thank you.